तो हेलो दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर डाला था कि क्या इस पुस्तक को कवर किया जाए तो आपने बहुत सारे लोगों ने इसमें कमेंट किया था कि हाँ इसको कवर किया जाए। हालाँकि आपके सपोर्ट के बिना इसको पूरा कवर करना नामुमकिन होगा, लेकिन फिर भी एक प्रयास है जिसको करने का प्रयास किया जा रहा है और इसमें बहुत ही इम्पोर्टेंट परीक्षा पॉइंटर हैं। तो आने वाली जो नेट एग्ज़ाम है, उसको, उसके लिए एक रामबाण साबित होने वाला होगा। तो अगर इसको कवर किया गया तो एक प्रकार से आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें कंटेंट लास्ट टाइम रिवीजन के लिए मिल सकते हैं। इसमें आप देख ही सकते हैं कितना वाइड कवरेज है और कितना ज़्यादा इसमें कंटेंट है। तो बेसिकली जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सभी जो उसके फैक्ट हैं, उनको कथनों के माध्यम से या वन लाइनर फैक्ट्स के माध्यम से इसमें इसको संकलित किया गया है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है। तो होप कि आप लोग इसको लाइक करेंगे और अगर आप दोस्तों आप लोगों का सपोर्ट नहीं रहा तो ये सीरीज़ बहुत दिन तक चल नहीं पाएगी या चलेगी भी तो नेट का जो पेपर है अठारह जून को उस तक उस, उस, उस समय तक पूरी नहीं हो पाएगी। क्यों? क्योंकि अगर सपोर्ट नहीं रहा तो फिर इसको मैं अपने हिसाब से चलाऊँगा। तो चलिए इसी आशा के साथ कि आप लोग इसको पसंद करेंगे, इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, इसमें सबसे पहला पॉइंट देख लेते हैं, राजनीतिक विज्ञान परिभाषा क्षेत्र व प्रकृति का। राजनीतिक विज्ञान की प्राचीनता एक सर्वमान तथ्य है, जिसने प्राचीन काल में प्लेटो व अरस्तु से लेकर वर्तमान युग तक उल्लेखनीय प्रगति की है। राजनीति विज्ञान अंग्रेज़ी भाषा के शब्द political science का हिंदी रूपांतरण है, जिसकी उत्पत्ति यूनानी भाषा के शब्द पोलिस से हुई। यूनानी भाषा में पोलिस का अभिप्राय है नगर राज्य। तो 500 ईसा पूर्व पहले यूनानी लोग इन्हीं छोटे छोटे नगर राज्यों में रहा करते थे और इन नगर राज्यों की स्थिति एवं राजनीतिक गतिविधियों से संबंधित ज्ञान को राजनीति या पॉलिटिक्स कहा जाता था। पॉलिटिक्स शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अरस्तु ने किया था। अरस्तु ने इस विषय को नीति शास्त्र से अलग कर स्वतंत्र विषय का रूप दिया, इसलिए अरस्तु को राजनीति विज्ञान का पिता कहा जाता है। तो अरस्तु ने पॉलिटिक्स को फिलॉसफी से अलग करने का काम किया। तो अभी तक अरस्तु के टाइम तक जो पॉलिटिक्स है, ये फिलॉसफी का ही एक ब्रांच हुआ करती थी और उसी के अंतर्गत इसको पढ़ा जाता था। लेकिन जो अरस्तु हैं, उसने इसको नीति शास्त्र या फिलॉसफी से अलग करने का काम किया और एक इसे ऑटोनॉमस विषय बनाया, इसलिए इसे अरस्तु को ही राजनीति विज्ञान का फादर कहा जाता है। राजनीति विज्ञान की परंपरागत परिभाषाएँ देख लेते हैं। तो गार्नर के अनुसार राजनीति विज्ञान का आरंभ एवं अंत राज्य के साथ होता है। लंडसली के अनुसार राजनीति विज्ञान वह विज्ञान है जिसका संबंध राज्य से है और जो यह समझने का प्रयास करता है कि राज्य के आधारभूत तत्व क्या है, इसका आवश्यक स्वरूप क्या है, उसकी किन विविध रूपों में अभिव्यक्ति होती है तथा उसका विकास कैसे हुआ है। गैटल, राजनीति विज्ञान राज्य कैसा रहा है कि ऐतिहासिक खोज राज्य कैसा है का विश्लेषणात्मक अध्ययन और राज्य कैसा होना चाहिए कि राजनीतिक एवं नैतिक परिकल्पना।
एक बार और पढ़ते हैं इसको। गेटल क्या बोलता है कि राजनीति विज्ञान राज्य कैसा रहा है कि ऐतिहासिक खोज, राज्य कैसा है का विश्लेषणात्मक अध्ययन और राज्य कैसा होना चाहिए कि राजनीतिक एवं नैतिक परिकल्पना है। आशीर्वादम के अनुसार राजनीति विज्ञान राज्य और शासन दोनों का ही विज्ञान है। जेम्स के अनुसार राजनीति विज्ञान राज्य का ही विज्ञान है। सीले के अनुसार राजनीति विज्ञान उसी प्रकार सरकार के तत्वों का अनुसंधान करता है जैसे संपत्ति, शास्त्र संपत्ति का, जीवशास्त्र जीव विज्ञान का या जीवन का, बीजगणित अंकों का तथा ज्यामिति शास्त्र स्थान एवं लंबाई चौड़ाई का करता है। लीकॉक क्या बोलते हैं कि राजनीति विज्ञान सरकार से संबंधित विधा है। पॉल जेनेट क्या बोलता है कि राजनीति विज्ञान समाज विज्ञानों का वह अंग है जिसमें राज्य के आधार और सरकार के सिद्धांतों पर विचार किया जाता है। गिलक्राइस्ट राजनीति विज्ञान राज्य और सरकार की समान समस्याओं का अध्ययन करता है। दिमाग क्या बोलते हैं कि राजनीति शास्त्र का संबंध राज्य तथा उसके साधन सरकार से है। हरमन हेलर, तो हरमन हेलर क्या बोलता है कि राजनीति विज्ञान के संपूर्ण स्वरूप का निर्धारण उसकी मानव विषयक मौलिक मान्यताओं द्वारा ही होता है। फिर कैटलिन क्या बोलता है कि राजनीति विज्ञान नियंत्रक एवं नियंत्रित के व्यापक संबंधों का अध्ययन है। नियंत्रक एवं नियंत्रित के व्यापक संबंधों का अध्ययन है। क्या बोलता है कैटलिन। राजनीति विज्ञान की आधुनिक परिभाषाएं, तो कैटलिन के अनुसार राजनीति विज्ञान शक्ति का विज्ञान है। तो political science is science of power. David Easton के अनुसार राजनीति विज्ञान समाज में मूल्यों का सत्तात्मक वितरण है, यानी अथॉरिटेटिव एलोकेशन ऑफ वैल्यूज है क्या political science. लासवेल एवं कॉपलैंड लासवेल एवं केपलान के अनुसार एक आनुभविक खोज के लिए एक आनुभविक खोज के रूप में राजनीति विज्ञान शक्ति के निर्धारण एवं सहभागिता का अध्ययन है। डॉक्टर हसजार एवं स्टीवेंस के अनुसार राजनीति शास्त्र अध्ययन का वह क्षेत्र है जो प्रमुखतया शक्ति संबंधों का अध्ययन करता है। इन शक्ति संबंधों के कुछ प्रमुख रूप हैं व्यक्तियों में परस्पर, व्यक्ति एवं राज्य के मध्य शक्ति संबंध और राज्यों में परस्पर शक्ति संबंध। रॉबर्ट ए डहल के अनुसार राजनीति विज्ञान का शक्ति, नियम एवं सत्ता से संबंध है। राजनीति विज्ञान का शक्ति, नियम एवं सत्ता से संबंध है। आर्मंड एवं पावल के अनुसार आधुनिक राजनीति विज्ञान में हम राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन एवं विश्लेषण करते हैं। निष्कर्षतः कहा जा सकता है वर्तमान में राजनीति विज्ञान केवल राज्य अथवा सरकार से संबंधित विज्ञान नहीं है, बल्कि मनुष्य के राजनीतिक व्यवहार, राजनीतिक क्रियाओं एवं प्रक्रियाओं, शक्ति सत्ता तथा मानव समूहों की अंतःक्रियाओं का विज्ञान है। अब राजनीति विज्ञान की परिभाषाओं को देख लेते हैं। परंपरागत दृष्टिकोण में परंपरागत दृष्टिकोण में राज्य का अध्ययन करने वाले जो विचारक हैं, उनमें गार्नर हैं, गैरिज हैं, ब्लंट्सली हैं, गैटिल हैं एवं एक्टन हैं। सरकार का अध्ययन मानते हैं राजनीति विज्ञान को सीले एवं लिकॉक। राज्य एवं सरकार का अध्ययन पॉल जेनिट और गिलक्राइस्ट मानते हैं। राज्य सरकार एवं व्यक्ति का अध्ययन हरमन हेलर एवं लास्की मानते हैं। आधुनिक दृष्टिकोण में मानवीय व्यवहार का अध्ययन इसको माना जाता है। शक्ति का अध्ययन चार्ल्स मेरियम यंग, लासवेल और कैटलिन मानते हैं। राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन डेविड ईस्टन मानते हैं, आमंड एवं पावेल मानते हैं। निर्णय प्रक्रिया का अध्ययन हर्बर्ट साइमन मानते हैं और नीति का अध्ययन ये लासवेल मानते हैं। राजनीति के पर्याय तो जेलिनिक क्या बोलते हैं कि राजनीति विज्ञान के अतिरिक्त कोई और ऐसा विज्ञान नहीं है जिसे परिभाषित या जिसे पारिभाषिक शब्दों में उसके समान आवश्यकता हो। तो राजनीति विज्ञान के अतिरिक्त कोई और ऐसा विज्ञान नहीं है जिसे पारिभाषिक शब्दों की उसके समान आवश्यकता हो। राजनीति राजनीति शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अरस्तु ने अपनी नगर राज्य संबंधी पुस्तक के शीर्षक के रूप में किया था। अरस्तु के बाद जेलिनेक, सिजविक, हल्टजनडार्फ आदि ने भी राजनीति शब्द को ही अपनाया। फ्रेडरिक पोलक ने राजनीति को दो भागों में बांटा है, सैद्धांतिक राजनीति और प्रयोगात्मक राजनीति। आधुनिक लेखकों जैसे पॉल जेनेट, सी लेविस तथा अलेक्जेंडर वेंट ने राजनीति का तात्पर्य प्रयोगात्मक अथवा व्यवहारिक राजनीति से समझा है। मैकेनी ने राजनीति शब्द को कला के अर्थ में प्रस्तुत किया है। गार्नर के अनुसार राजनीति शब्द राज्य के क्रियाकलापों के उस भाग तक सीमित है जो दैनिक गतिविधि के संचालन से संबंध रखता है। गिलक्राइस्ट क्या बोलता है कि आधुनिक प्रयोग के कारण राजनीति का एक नया अभिप्राय हो गया है, जिससे हमारे विज्ञान के नाम के रूप में यह निरर्थक हो गया है। राजनीतिक, राजनीति दर्शन तो राजनीति दर्शन राजनीति विज्ञान का पूर्वगामी है और इस विषय ने अपने अधिकांश सिद्धांत राजनीति दर्शन से ही लिए हैं। इसकी प्रकृति दार्शनिक है, जो कल्पना एवं तर्क पर आधारित है। इसमें नैतिकता एवं मूल्यों पर बल दिया जाता है। गिलक्राइस्ट के शब्दों में राजनीति दर्शन का एक प्रकार से राजनीति से पूर्व जन्म हुआ है। तो गिलक्राइस्ट के शब्दों में राजनीति दर्शन का एक प्रकार से राजनीति से पूर्व जन्म हुआ है, यानी जो पॉलिटिकल फिलॉसफी है उसका जन्म एक प्रकार से राजनीति से पहले हुआ है, क्योंकि राजनीति विज्ञान राजनीति दर्शन की मौलिक मान्यताओं पर ही आधारित है। क्यों? क्योंकि जो राजनीति विज्ञान है, political science है, ये political science है, ये पॉलिटिकल फिलॉसफी की मौलिक जो मान्यताएं हैं उस पर ही आधारित है। इसलिए ऐसा माना जा सकता है कि जो राजनीति दर्शन है इसका जो जन्म है ये राजनीति से पूर्व हुआ है। जे एल हेलोवेल क्या बोलते हैं कि राजनीति राजनीतिक दर्शन का संबंध राजनीतिक संस्थाओं में निहित विचारों और आकांक्षाओं से है और इस कारण राजनीतिक दर्शन विषय का अपूर्ण अध्ययन ही है। राजनीतिक चिंतन तो किसी विशेष समय अवधि में संपूर्ण समाज के राजनीतिक मनन एवं विचारों का समुच्चय राजनीतिक चिंतन कहलाता है। किसी विशेष समय अवधि में, फॉर एग्ज़ाम्पल ग्रीक समय में अगर हम संपूर्ण समाज के राजनीतिक मनन एवं विचारों का समुच्चय करें तो वो क्या है? राजनीतिक चिंतन। राजनीतिक विज्ञान क्या है? राजनीतिक विज्ञान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम गाडविन और मेरी वोलस्टोनक्राफ्ट द्वारा किया गया था। बाद में इस शब्द का प्रयोग विकी ह्यूम और जॉन सीले द्वारा किया गया। इसमें तथ्यों, अनुभवात्मकता, प्रयोग एवं विज्ञान को आधार माना जाता है। गिलक्राइस्ट के अनुसार विवेक और प्रचलन के दृष्टिकोण से राजनीति विज्ञान ही सर्वाधिक उचित नाम है। फिर वान मोहल, हल्टेजनडार्फ, लेविस, गिडिंस ने राजनीति विज्ञान का बहुवचन के रूप में प्रयोग किया। राजनीति विज्ञान का क्षेत्र क्या है? तो अध्ययन की सुविधा की दृष्टि से इसका विवेचन परंपरागत एवं आधुनिक परिप्रेक्ष्य में किया जा सकता है। परंपरागत राजनीति विज्ञान का क्षेत्र तो इसके अंतर्गत निम्न विषयों का अध्ययन किया जाता है। जो ट्रेडिशनल political science है उसके अंतर्गत निम्न विषयों का अध्ययन किया जाता है। इसमें राज्य का अध्ययन किया जाता है, इसमें सरकार का अध्ययन किया जाता है, इसमें स्थानीय, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय समस्याओं का अध्ययन किया जाता है। फिर इसमें अंतर्राष्ट्रीय विधि, संबंधों संबंधों एवं संगठनों का अध्ययन किया जाता है, राजनीतिक सिद्धांतों और विचारधाराओं का अध्ययन किया जाता है, इसमें शासन प्रबंध का अध्ययन किया जाता है और इसमें अन्य सामाजिक विज्ञानों का भी अध्ययन शामिल है। राजनीतिक दलों तथा दबाव गुटों का भी इसमें अध्ययन शामिल है। गार्डनर के अनुसार राज्य की प्रकृति एवं उत्पत्ति की खोज, राजनीतिक संस्थाओं के स्वरूप, उनके इतिहास तथा विभिन्न रूपों की गवेषणा, उक्त खोज तथा गवेषणा के आधार पर राजनीतिक विकास के नियमों का संभव अनुमान ही राजनीति विज्ञान का क्षेत्र है। फिर गेटिल, प्रोफेसर गेटिल के अनुसार राज्य की उत्पत्ति और राजनीतिक सिद्धांतों एवं संस्थाओं का विकास, विद्यमान राजनीतिक संस्थाओं एवं सिद्धांतों का अध्ययन, राज्य का आदर्श निश्चित करना, ये राजनीति विज्ञान के क्षेत्रों में शामिल है। फिर फ्रेडरिक पोलाक ने परंपरागत राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को दो भागों में बांटा है, एक सैद्धांतिक राजनीतिक विज्ञान और दूसरा है व्यवहारिक राजनीतिक विज्ञान। राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिक दृष्टिकोण, तो इसके अनुसार राजनीति विज्ञान में निम्न विषयों का अध्ययन किया जाता है। पहला, राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन, फिर अन्य सामाजिक विज्ञानों का अध्ययन, शक्ति एवं प्रभाव का अध्ययन, राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन, राजनीतिक क्रियाओं का अध्ययन, सार्वजनिक सहमति एवं सामान्य मत का अध्ययन, विभिन्न समस्याओं एवं संघर्षों का अध्ययन, विविध विषय क्षेत्र। सन उन्नीस सौ अड़तालीस में यूनेस्को के हुए सम्मेलन में राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में निम्न विषयों को शामिल किया गया। पहला, राजनीति के सिद्धांत, दूसरा, राजनीतिक संस्थाएँ, चौथा, तीसरा, राजनीतिक दल, दबाव समूह एवं लोकमत, फिर है अंतर्राष्ट्रीय संबंध।
मैकडूगल एवं ग्राहम बालास ने राजनीतिक संस्थाओं को समझने के लिए मनोविज्ञान की ओर संकेत किया है। किसने? ग्राहम बालास और मैकडूगल ने। हसजार एवं स्टीवेंस राजनीति विज्ञान को एक समय अपने अध्ययन के लिए राजकीय तत्वों का ही ध्यान करता है। तो राजनीति विज्ञान जो एक समय अपने अध्ययन के लिए राजकीय तत्वों का ही ध्यान करता है, आज अपने प्रशासनिक तत्वों के अध्ययन में आर्थिक, सामाजिक और भौगोलिक आधारों की भी विवेचना करता है। वेंडेल विल्की ने अपनी पुस्तक एक विश्व वन वर्ल्ड में संपूर्ण मानव समाज की जो एकरूपता दिखाई है, वह एक तथ्य है तथा इससे राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में स्वाभाविक रूप से बहुत अधिक वृद्धि हो गई है। रोला, पिनाक, स्मिथ के अनुसार क्या है और क्या होना चाहिए तथा दोनों यथार्थ और आदर्श के बीच सामंजस्य कैसे बिठाया जाए, इस दृष्टि से सरकार और राजनीतिक प्रक्रिया के व्यवस्थित अध्ययन को राजनीति विज्ञान कहा जा सकता है। अब राजनीति विज्ञान की प्रकृति क्या है, ये विज्ञान है या कला, इस पर भी एक प्रकार से डिबेट है। तो राजनीति विज्ञान विज्ञान है कि नहीं, इस पर विद्वानों में मतभेद है। अरस्तु ने इसे मास्टर साइंस कहा है, यानी सर्वोच्च विज्ञान कहा है, तथा बर्नार्ड शॉ ने इसे मानवीय सभ्यता को सुरक्षित रख सकने वाला विज्ञान कहा है। Benda, Hobbes, Montesquieu, Bryce, Bluntschli, Jellinek, doctor Finer, Laski आदि अन्य विद्वान भी इसे विज्ञान के रूप में स्वीकार करते हैं। Buckle, Comte, Maitland, Amos, Beard, Catlin, Mosca, Brogan, Burke आदि विद्वान राजनीति विज्ञान को विज्ञान के रूप में स्वीकार नहीं करते हैं। काम्टे राजनीति विज्ञान के विशेषज्ञ उसकी अध्ययन विधियों, सिद्धांतों एवं निष्कर्षों के संबंध में एकमत नहीं है। इसमें विकास की निरंतरता का अभाव है। इसमें उन तत्वों का अभाव है जिसके आधार पर भविष्य के लिए ठीक निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। बकल क्या बोलता है कि ज्ञान की वर्तमान अवस्था में राजनीति को विज्ञान मानना तो बहुत दूर रहा, यह कलाओं में भी सबसे पिछड़ी हुई कला है। मैटलैंड क्या बोलता है कि जब मैं राजनीति विज्ञान शीर्षक के अंतर्गत परीक्षा प्रश्नों को देखता हूँ तो मुझे प्रश्नों के प्रति नहीं बल्कि शीर्षक के प्रति खेद होता है कि ये साइंस कैसे हो गई। बर्क, जिस प्रकार हम सौंदर्य विज्ञान को विज्ञान की संज्ञा नहीं दे सकते हैं, उसी प्रकार राजनीति विज्ञान का विज्ञान बनना ना तो संभव है और ना ही वांछनीय है। राजनीति विज्ञान विज्ञान नहीं है, इस संबंध में निम्न तर्क है। पहला, सुनिश्चित पारिभाषिक शब्दावली का अभाव है। दूसरा, सर्वमान्य नियमों एवं तथ्यों का अभाव है। प्रयोग एवं पर्यवेक्षण संभव नहीं है। भविष्यवाणी संभव नहीं है। कार्यकरण में निश्चित संबंध का अभाव है। साथ ही साथ निश्चित अध्ययन पद्धति का भी अभाव है। बिलोबी के अनुसार राजनीति विज्ञान बनना ना तो संभव है ना ही वांछनीय है, जरूरत भी नहीं है राजनीति को विज्ञान बनाना। बर्क क्या बोलते हैं कि राजनीति में भविष्यवाणी करना मूर्खता है। और राजनीति विज्ञान विज्ञान है तो इसको जो मानते हैं उनका तर्क है कि इसमें क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित ज्ञान होता है, अध्ययन सामग्री की प्रकृति में स्थायित्व एवं एकरूपता होती है, सर्वमान तथ्य होते हैं, कार्य एवं कारण में पारस्परिक संबंध होता है, पर्यवेक्षण एवं परीक्षण संभव है और भविष्यवाणी की क्षमता है। लॉर्ड ब्राइस क्या बोलता है? मानव प्रकृति की प्रवृत्तियों में एकरूपता तथा समानता पाई जाती है। इसकी सहायता से हम यह पता लगा सकते हैं कि एक ही प्रकार के कारणों से प्रभावित होकर मनुष्य बहुधा समान प्रकार के कार्य ही करता है। हंटर फाइनर, हम निश्चितता पूर्वक भविष्यवाणियां तो नहीं कर सकते, लेकिन संभावनाएं तो व्यक्त कर ही सकते हैं। होल्टजन डार्फ, ज्ञान भंडार में जो महान वृद्धि हो चुकी है उसे देखते हुए यह अस्वीकार करना असंभव है कि राज्य से संबद्ध सभी अनुभवों, आस्थाओं और ज्ञान को राज्य विज्ञान के अंतर्गत लाया जा सकता है। सर फ्रेडरिक पोलाक, जिस प्रकार नैतिकता का एक विज्ञान है, उसी भाव में और उसी तरह अथवा लगभग उसी सीमा तक राजनीति का भी विज्ञान है। इस प्रकार राजनीति विज्ञान प्रकृति विज्ञान की तरह शुद्ध विज्ञान नहीं है, इसे ही इस, इस प्रकार जो राजनीति विज्ञान है प्रकृति विज्ञान की तरह शुद्ध विज्ञान नहीं है, इसे एक सामाजिक विज्ञान कहा जा सकता है। फिर नेक्स्ट है गिलक्राइस्ट के अनुसार यद्यपि सामाजिक विज्ञानों में प्राकृतिक विज्ञानों जैसी यथार्थता प्राप्त करना कठिन है, तथापि सामाजिक समस्याओं पर उसी वैज्ञानिक ढंग से विचार किया जा सकता है जैसा कि रसायन शास्त्र और भौतिक शास्त्र में किया जा सकता है। लॉर्ड ब्राइस ने राजनीति विज्ञान को ऋतु विज्ञान की भांति अपूर्ण एवं अविकसित कहा है। राजनीति विज्ञान एक कला के रूप में, तो कुछ विद्वानों ने इसे कला के रूप में स्वीकार किया है। कला का आशय एवं उद्देश्य जीवन की सुंदरतम क्षेत्र अनुभूति से है, वह मानव की श्रेष्ठ कल्पनाओं की सुंदर अभिव्यक्ति है। विलियम एस लिंगर, विज्ञान और कला का परस्पर विरोधी होना जरूरी नहीं है, कला विज्ञान पर आधारित हो सकती है। ब्लंट्सली, तो राजनीति से विज्ञान की अपेक्षा कला का ही अधिक बोध होता है। राजनीति से विज्ञान की अपेक्षा कला का ही अधिक बोध होता है। राज्य का संचालन किस रूप में हो, क्रियात्मक दृष्टि से यह कैसा व्यवहार करे, राजनीति में इन समस्त बातों का प्रतिपादन होता है। कैटलिन, राजनीति का अर्थ विस्तार करते हुए उसे कला, दर्शन और विज्ञान तीनों मानता है। लासबेल ने भी इसे कला, विज्ञान एवं दर्शन का संगम कहा है। तुलनात्मक राजनीति तो R C Macridis, J K Roberts, Edward A Freeman का मत है कि अध्ययन विषय के लिए तुलनात्मक राजनीति शब्द ही सर्वाधिक उपयुक्त एवं सार्थक है। इसके अनुसार तुलनात्मक राजनीति का संबंध राजनीतिक व्यवहार की संपूर्णता से होता है। जी के रॉबर्ट्स के अनुसार तुलनात्मक राजनीति बृहत्तर क्षेत्र का संकेतक है। एम कार्टिस के अनुसार तुलनात्मक राजनीति राजनीतिक संस्थाओं तथा राजनीतिक व्यवहारों की आपसी विशिष्ट नियमितताओं, समानताओं तथा विरोधों का अध्ययन करती है। तुलनात्मक राजनीति शब्द को अपनाने का सर्वाधिक शक्तिशाली रूप में विरोध लियो स्ट्रॉस, हर्बर्ट स्टोरिंग, हेराल्ड लासवेल ने किया। अध्ययन उपागम, परंपरागत जो अध्ययन उपागम है, परंपरागत जो ट्रेडिशनल अप्रोचेज हैं, उसमें दार्शनिक अप्रोच आती है, हिस्टोरिकल अप्रोच आती है, लीगल अप्रोच आती है, इंस्टीट्यूशनल या फॉर्मल इंस्टीट्यूशनल अप्रोच आती है और तुलनात्मक कंपैरेटिव अप्रोच आती है। जो आधुनिक अप्रोचेज हैं उनमें वैज्ञानिक अप्रोच आती है, अनुभवात्मक यानी एम्पिरिकल, व्यवहारवादी यानी बिहेवियरल, सिस्टम अप्रोच आती है, स्ट्रक्चरल फंक्शनल अप्रोच यानी संरचनात्मक प्रकारात्मक मॉडल, निर्णय निर्माण सिद्धांत, फिर संप्रेषण यानी कम्युनिकेशन थ्योरी, इंटरडिसिप्लिनरी यानी अंतः अनुशासनात्मक अप्रोच आ सकती है, मनोवैज्ञानिक अप्रोच आ सकती है, समाज वैज्ञानिक और आर्थिक उपागम इसमें शामिल हो सकता है। अन्य तथ्य, बिस्मार्क ने राजनीति को संभाव्य की कला, द आर्ट ऑफ पॉसिबल कहा। किसने? बिस्मार्क ने। उदारवादी राजनीति को समझौते की कला कहते हैं, यानी आर्ट ऑफ निगोशिएशन। ऐसा कौन मानते हैं? उदारवादी राजनीति को। मार्क्स राजनीति घनीभूत अर्थनीति है। तो मार्क्स क्या कहते हैं कि जो पॉलिटिक्स है ये कंसंट्रेटेड इकोनॉमिक्स है। व्यवहारवादी राजनीति शक्ति के लिए संघर्ष है। व्यवहारवादी क्या मानते हैं कि जो पॉलिटिक्स है ये स्ट्रगल फॉर पावर है। डेविड ईस्टन, राजनीति का संबंध समाज में मूल्यों के आधिकारिक आवंटन से है, अथॉरिटेटिव एलोकेशन ऑफ वैल्यू से है राजनीति का संबंध। माइकल ऑक्सफोर्ड, तो राजनीति सीमाहीन समुद्र के समान है। तो for Michael Oxford politics is borderless and bottomless sea, it is like bottomless and borderless sea and you have to know how to swim. व्यवहारवाद, तो व्यवहारवाद एवं व्यवहारवाद या व्यवहारवादी उपागम राजनीतिक तथ्यों की व्याख्या और विश्लेषण का एक विशेष तरीका है, जिसे द्वितीय महायुद्ध के बाद अमेरिकी राजवैज्ञानिकों द्वारा विकसित किया गया। यद्यपि इसकी जड़ें महायुद्ध के पहले भी ग्राहम बालाज और ब्रिडले आदि की रचनाओं में देखी जा सकती हैं। यह उपागम मुख्यतः अपना ध्यान राजनीतिक पर केंद्रित करता है और इस बात का प्रतिपादन करता है कि राजनीतिक गतिविधियों का वैज्ञानिक अध्ययन व्यक्तियों के राजनीतिक व्यवहार के आधार पर ही किया जा सकता है। व्यवहारवाद अनुभवात्मक एवं क्रियात्मक है तथा इसमें व्यक्तिनिष्ठ मूल्यों और कल्पनाओं आदि के लिए कोई स्थान नहीं। व्यवहारवाद के प्रणेता डेविड ईस्टन हैं। इनके अनुसार व्यवहारवाद वास्तविक शक्ति पर अपना समस्त ध्यान केंद्रित करता है। व्यवहारवाद के अध्ययन की इकाई मानव का ऐसा व्यवहार है जिसका प्रत्येक व्यक्ति द्वारा पर्यवेक्षण, मापन और सत्यापन किया जा सकता है। व्यवहारवाद राजनीतिक व्यवहार के अध्ययन में राजनीति की संरचनाओं, प्रक्रियाओं आदि के बारे में वैज्ञानिक व्याख्याएं विकसित करना चाहता है। उदय के कारण क्या रहे हैं? परंपरागत अध्ययन पद्धतियों के प्रति असंतोष, अन्य सामाजिक विज्ञानों से प्रेरणा, द्वितीय विश्व युद्ध का प्रभाव और नवीन अध्ययन पद्धतियों का प्रयोग। विकास, तो 1908 में ग्राहम बालास की the human nature in politics और एफ ए एफ बेंटले की द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन प्रकाशित होती है, में इसका विकास देखा जा सकता है। फिर द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट।
तो जो प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट पुस्तक है दोस्तों, ये 1908 में ये भी लिखी गई थी। प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट पुस्तक 1908 में लिखी गई थी, आर ए एफ बेंटले की है, आर्थर बेंटले की है। 1925 में चार्ल्स मेरियम की the new aspect of politics पुस्तक लिखी गई थी। व्यवहारवाद का आधिकारिक विद्वान डेविड ईस्टन को माना जाता है। ईस्टन ने अपने लेख the current meaning of behavioralism में व्यवहारवाद के आधार एवं लक्ष्यों का वर्णन किया और इसमें आठ कंपोनेंट्स की बात की है। पहला नियमन यानी रेगुलरिटीज, दूसरा है सत्यापन, तीसरा है तकनीक प्रयोग यानी टेक्निक्स, चौथा है प्रमाणीकरण यानी वैल्यू सॉरी यानी प्रमाणीकरण यानी परिमाणीकरण या वेरिफिकेशन, फिर मूल्य निर्धारण या वैल्यू फ्री सिस्टमेटाइजेशन यानी व्यवस्था बंदीकरण और विशुद्ध प्योर साइंस और समग्रता यानी इंटीग्रेशन। व्यवहारवाद की आलोचना, तो इसमें अत्यधिक शब्दाडंबर था, राजनीतिक व्यवहार की धारणा गलत है, राजनीति विज्ञान विशुद्ध विज्ञान नहीं है, परिस्थितियों पर अत्यधिक बल दिया गया है और वैल्यू फ्री होना एक प्रकार से असंभव है और अधिक खर्चीली पद्धति है ये। अन्य पद्धतियों के महत्व को नकारना और व्यवहारवाद नीति निर्धारण के परिप्रेक्ष्य में बहुत ज़्यादा एक प्रकार से उपयोगी नहीं है। व्यवहारवाद की उपयोगिता, तो व्यवहारवाद के कारण आज राजनीति विज्ञान को नवीन राजनीति विज्ञान कहा जाने लगा है। व्यवहारवाद के प्रयासों के परिणाम स्वरूप संस्थाओं के औपचारिक अध्ययन को चुनौती दी गई और अब व्यक्ति, प्रक्रिया और तथ्य राजनीति विज्ञान के अध्ययन के केंद्र बन गए। इसके तथ्यपूर्ण निष्कर्षों ने नीति निर्माण में योगदान देकर राजनीति शास्त्र को सामाजिक इंजीनियरिंग, सोशल इंजीनियरिंग बनाने की दिशा में एक कदम आगे बढ़ाया। व्यवहारवाद की निम्नलिखित विशेषताएँ हैं या उपयोगिताएँ हैं। व्यवहारवाद एक पुनर्निर्माण क्रिया है जिसने राजनीति विज्ञान को नए मूल्य, नई परिभाषाएँ या नई भाषाएँ, नई पद्धतियाँ, उच्चतर परिस्थिति और सबसे बढ़कर अनुभवात्मक वैज्ञानिकता प्रदान की है। व्यवहारवादियों ने अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण का समर्थन किया है, जिसके अनुसार एक समाज विज्ञान का अध्ययन दूसरे समाज विज्ञान के संदर्भ में ही किया जाना चाहिए। व्यवहारवाद ने संस्थाओं के स्थान पर व्यक्ति को राजनीतिक विश्लेषण की इकाई मानने पर जोर दिया, जिसने राजनीतिक विज्ञान की एकता एवं आधुनिकता प्रदान की है। व्यवहारवाद ने अपने वैज्ञानिक अनुभववाद के माध्यम से नवीन दृष्टि, नवीन पद्धतियां, नए मापन एवं नूतन क्षेत्र प्रदान किए हैं। उत्तर व्यवहारवाद, तो उत्तर व्यवहारवाद व्यवहारवाद का अगला चरण या एक सुधार, रिफॉर्म मूवमेंट या नवीन दिशा का संकेत देता है, जिसके दो नए नारे हैं, एक्शन और रिलेवेंसी। यह व्यवहार विज्ञानों से समाज तथा राज व्यवस्था की तत्कालीन समस्याओं, संकटों एवं चुनौतियों का अध्ययन करने तथा उसके निदान ढूँढने की मांग करता है। इसका मूल उद्देश्य है सामाजिक शोध समाज की आवश्यकता के संदर्भ में प्रासंगिक एवं संगतिपूर्ण होनी चाहिए। डेविड ईस्टन के शब्दों में उत्तर व्यवहारवाद भविष्य की ओर उन्मुख है तथा राजनीति विज्ञान को नवीन दिशाओं की ओर मोड़ने तथा उसके उत्तराधिकार को अस्वीकार करने के स्थान पर उसमें और भी बहुत कुछ जोड़ने के लिए प्रयत्नशील है। फिर डेविड ईस्टन ने उत्तर व्यवहारवाद के दो प्रमुख लक्षण बताए। पहला शोध की सार्थकता या प्रासंगिकता और दूसरा है क्रिया निष्ठा या कर्म। ईस्टन ने उत्तर व्यवहारवाद की सात विशेषताओं को उल्लेख किया है, जिन्हें वह प्रासंगिकता के सिद्धांत कहते हैं। पहला, प्राविधि से पूर्व सार। दूसरा है सामाजिक परिवर्तन पर बल, समस्याओं के विश्वसनीय निदान की आवश्यकता, मूल्यों की महत्वपूर्ण भूमिका, बुद्धिजीवियों की भूमिका, कर्मनिष्ठ विज्ञान, व्यवसाय का राजनीतिकरण यानी commercialisation of commercialisation of profession. समीक्षा क्या है कि सार रूप में कह सकते हैं कि उत्तर व्यवहारवाद व्यवहारवाद की कमियों को दूर करने का प्रयास है और साथ ही इसमें बुद्धिजीवियों से यह अपेक्षा की गई है कि वे अपने ज्ञान के माध्यम से समाज में सुधार का प्रयास करेंगे। उत्तर व्यवहारवादी चाहते हैं कि राजनीति विज्ञान का अपने युग के सामाजिक समस्याओं एवं प्रश्नों पर विचार करना अनिवार्य उत्तरदायित्व है। संक्षेप में उत्तर व्यवहारवाद को व्यवहारवाद की अंत्येष्टि करने वाली क्रांति के स्थान पर व्यवहारवाद का विस्तार करने वाला आंदोलन कहना उचित होगा। यानी व्यवहारवाद या उत्तर व्यवहारवाद ने व्यवहारवाद को खत्म नहीं किया है, बल्कि इसको एक्सटेंड किया है, उसके मीनिंग को और ज़्यादा ब्रॉड किया। चलिए दोस्तों, यहाँ से हमारा ये फर्स्ट पार्ट इसका समाप्त होता है। तो होप कि आपको ये वीडियो सीरीज अच्छी लगेगी दोस्तों। और जैसा कि मैंने पहले बताया है कि अगर आपको ये वीडियो सीरीज नेट एग्जाम के पहले चाहिए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसको सपोर्ट देना पड़ेगा, और अगर नहीं चाहिए, आप लोग चाहते हैं कि ठीक है चलती रहेगी, तो फिर मैं इसको अपने हिसाब से चलाऊंगा और फिर उसके लिए आप शिकायत क्या ही करेंगे, पर ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए good bye, thank you, thank you very much for discussion.